दिल्ली के मौरिया शेरटेंड होटल का वो शांदार सुईट जिसमें ठहरेंगे अमेरिकी राष्ट्रपती जो बाइडन देश की राज़ानी दिल्ली में G20 संबेलन को लेकर तयारियां चल रही हैं इसमें चाक्चावबंद सुरक्षा व्यवस्ता से लेकर विदेशी मेहमानों के ठहरने की व्यवस्ता तक हर चीज पर विशेश ध्यान दिया जा रहा है संबेलन में शामिल होने के लिए पूरी दुनिया से मेहमान आ रहे हैं जिनको ठहराने के लिए दिल्ली और गुरुग्राम के 18 होटेल पूरी तरह से सजधच कर तयार हैं मेहमानों के स्वागत के लिए दिल्ली का ली मेरिडियन, मौरिया शेरिटन, इंपीरियल, हयात, ओबिरॉय, दललित, ताज पैलिस, शांग्रीला, दलोधी, ग्रांड, पुलमेन, क्लेरिज़, दलीला, जेडबलू मेरियट और आईटीसी मौरिया शामिल हैं गुरुग्राम के लीला एंबियंस और अबिराय में भी विदेशी महमानों को ठहराय जाएगा दिल्ली में 8 से 10 सितंबर तक होने वाले G20 शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए अमेरिकी राश्रपदी जो बाइडन भी भारत आ रहे हैं बाइडन को दिल्ली में मौरिया शेरटन के शांदार चाड़क के स्वीट में ठहराय जाएगा साल 2007 से ही चाड़क के स्वीट अपने खास महमानों का स्वागत कर रहा है अमेरिका के पूरराश्रपदी बाराकोबामा जब भी दिल्ली दोरे पर आए तो इसी स्वीट में ठहरे महान राजनितिग्य, कूटनितिग्य और अर्थशास्त्री के नाम पर बना चाड़क के स्वीट अपनी अध्भुत सजावट और डिजाइन के लिए पहचाना जाता है इस 46 वर्ग फुट के स्वीट का प्रवेशद्वार रेशम से धंकी दिवारों के साथ शाहिक गलियारे का अन्वो कराता है जिसके अंत में चाड़क्य की एक शांदार मूर्पी रखी गई है इस गलियारे के दर्वाजे प्राइवेट और वर्क स्पेस में खुलते हैं इन में मास्टर बेडरूम, वॉक इन अलमारी, निजी स्टीम रूम, सोना और जिम 12 सीथ वाला डाइनिंग रूम, गेस्ट रूम, स्टडी और ओफिस स्पेस शामिल है इन सभी में सूरज की रोशनियानी की पूरी विवस्था है मौर्या शेरटन के चानक के सूइट में ठहरने के बाद दराई लामा ने कहा खा कि चानक के सूइट की उर्जा काफी सकारात्मक है इस सूइट में बराक उबामा और दलाई लामा के अलावा अमेरिका के पूर राश्ट्रपदी बिल क्लिंटन, जॉर्ज बुश और बृतिन के पूर प्रधानमंत्री टोनी ब्लेयर, रूस के राश्ट्रपदी ब्लादमिर पुतिन और सौधी के किंग अब्दुल्ला समेथ दुनिया भर के कई राश्टा ध्यक्ष और शाही परिवार ठहर चुके हैं, जब बृन्वई के सुल्तान चानक्य सुईट में ठहरे तो उन्होंने इसकी लाइट्स को गर्म पीली रोश्नी के बजाए, ठंडी सफेद रोश्नी वाली विवस्था में बदलने को कहा था, आपको बता दें कि चानक्य सुईट में ठहरने वाले मेहमानो पर किसी भी डिश को यहां विशेश रूप से लाया और पकाया जाता है, चानक्य सुईट की दूसरी खास्यतों में अजीज और तयव मिहता जैसे प्रतिश्चित कलाकारों की दुरलव कलाक्रितियां भी शामिल हैं, अर्थशास के चित्र, ठीम से जुड़े चान्दी के स्प्रिंकलर इसकी शोभा बढ़ाते हैं, मास्टर बात्रूम में मदर आफ परल इनले वर्क, मिलेरोय और बोच क्रॉकरी, फिस्टल डी पैडिस कांच के बरतन रहते हैं, ये तमाम खोबियां विदेशी मेहमानों और खास कर राश्टा ध्यक्षों को अपनी ओर खीचती ह सामान नितावर पर इस स्वीट में एक रात ठहरने के लिए आपको आठ लाक रुपए खर्च करने पड़ेंगे, चलक्या स्वीट में ठहरने वाले मेहमानों को कुछ विशेशा धिकार भी मिलते हैं, क्या आपको इस बारे में पता था, आपका इस खास स्वीट के बारे मे क्या कहना है?